एक्ट्रेस उर्फी जावेद आए दिन किसी न किसी वज़से सुर्खियों में आती है और जहां इस बार जब उर्फी ने खुद के अरिस्ट को लेकर एक फेक विडियो बनाया तो उनकी सच में मुश्किले बढ़ गई क्योंकि मुंबई पुलीस ने उर्फी के खिलाफ F.I. यार रजिस्टर की है जिसमें उन पर 4.I.P.C की धाराएं लगाई है साथ ही पुलीस का कहना है कि पबलिक सवेंट ने उनकी इज़द मिट्टी में मिलाने की कोशिश की है ऐसे में उर्फी पर 171, 149 चीटिंग, 500 डिफिमेशन और 34 कॉमन इंटेंशन का केस दर्ज किया है कोशिश में उर्फी लंबी फन सकती है क्योंकि ओशिवारा पुलीस स्टेशन का कहना है कि उन्होंने चार सेक्षन के अंदर में उर्फी और उनके साथियों के खिलाफ केस दर्ज किया है दरासल 3 नवंबर की सुबह में जो उर्फी ने विडियो बना कर सोशल मीडिया पर ताला था उसमें फेक पुलीस थी जो एक्ट्रेस को गिरफ़तार कर रही थी और यह गलत तरीका है और यह करके उर्फी ने पुलीस को बदनाम करने की कोशिश की है इसी लिए ओशिवारा पुलीस ने ट्वीट कर कहा है कि केस पर पूछताच और इन्वेस्टिगेशन जारी है साथ ही फेक इंस्पेक्टर की गिरफतारी हो सकती है साथ ही जो पुलीस की गाड़ी का इस्तवाल वीडियो के लिए किया गया है उसे भी जब्त कर लिया गया है वही हम आपको बता दे की उर्फी अकसर ही अपने कपड़ों को लेकर विवादों से घिरती नजर आती है हाला कि इसी के साथ उर्फी ने भी एक वीडियो शेर किया है जिसमें वो बता रही है कि आखिर उन्होंने तीन नवंबर की सुबह ये सब ड्रामा क्यों किया दरसल उर्फी अपना फैशन ब्रैंड लेकर मार्केट में उतर रही है जहां अतरंगी कपड़े, मेकप, हीस, सब तरह की चीजें वो सेल करने वाली है और इसी के साथ फैशन आइकॉन कहे जाने वाली उर्फी अपने आउटफिट्स बेचने वाली है और जहां वीडियो में देखा जा सकता है कि उर्फी कितने अलग-अलग तरह के कपड़े पहने नजर आ रही है हाला कि इस मामले में क्या उर्फी को गिरफ्तार किया जाएगा या नहीं ये देखना दिलचस्प होगा वैसे उर्फी जावेद के इस वीडियो को लेकर आपका क्या राय है कमेंट सेक्शन में बताईए और चैनल को सब्सक्राइब करिए